जय हिंद। शिक्षक दिवस पे आप सभी होने वाले गुरुओं को या शिक्षकों को या कोचों को बहुत बहुत बधाई। और आज मैं जो कुछ भी हूँ, मेरी अंदर जो भी क्वालिटी है वो सब गुरुओं की कृपा से ही है। तो एक कबीरदास जी का बहुत ही अच्छा कोड है, सब धरती कागज करूँ लेखन बने बन रहा है, सात समुद्र मस करूँ तब वो न गुरुगुण लिखा जाए। और उसके बाद गुरुबिन ज्ञान न उपजे, गुरुबिन मिटे न भेद, गुरुबिन संशय ना मिटे, जय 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 गुरुदेव। तो गुरु की इतनी महान कृपा है कि आ, मैं आ, तो वर्णन नहीं कर सकता, शायद मेरे अंदर तो बिल्कुल भी क्वालिटी नहीं है। तो आप लोग अगर जब इस शिक्षा क्षेत्र में जब आएंगे, जब आप लोग गुरु की पदवी संभालेंगे या कहीं आप टीचिंग कर रहे होंगे, तो आप अपनी महत्ता जरूर समझिएगा कि आप जिस फील्ड पे हैं, जिस पोजीशन पे हैं, आप समाज को किस दिशा तक सुधार सकते हैं और किस दिशा तक ले जा सकते हैं। एक गुरु चाणक्य ने पूरा मौर्य साम्राज्य स्थापित कर दिया था, और गुरु क्या कर सकता है ये तो भगवान भी नहीं बता सकता। चलिए कुछ पॉइंट है आप आज के दिन मैं बताना चाहता था, और उसके बाद मैं बताऊंगा कि जो मेरा अनुभव है कोचिंग फील्ड से टीचिंग फील्ड में शिफ्ट होने का, तो वहां से ये डिफरेंस कितना है। और हाँ, कोचिंग फील्ड का अलग मैटर है और टीचिंग फील्ड का अलग मैटर है। तो टीचिंग फील्ड में जो मैंने अनुभव किया इन दो सालों में कि आप लोगों को अगर सक्सेस लेना है, आप लोगों को सफलता लेना है, तो किन किन चीज़ों पे एज ए टीचर आप लोगों को ध्यान रखना चाहिए। कोचिंग फील्ड का जो स्पोर्ट्स फील्ड है अलग है। तो आज ये टीचर का कुछ मैंने क्वालिटीज दिया है। नंबर एक, टी फॉर टैलेंट होना चाहिए, आपको अपने विषय की जानकारी होनी चाहिए। एक्सलेंट, अपने विषय में आप उत्कृष्ट हों, जानकारी के साथ साथ आप उत्कृष्ट हों। एडोरेबल में प्यारा हो, मतलब व्यक्तित्व तो आपका बहुत प्यारा हो, ऐसा नहीं कि बच्चे आपसे बिल्कुल डरते हों या आप आ, कुछ भय का माहौल क्रिएट कर रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। और चार्मिंग मतलब कि आकर्षक, आपका जो व्यक्तित्व हो बहुत आकर्षक होना चाहिए। और उसके बाद है हम्बल, आप सबके साथ एक मित्रता का व्यवहार करिए, हम्बल होना चाहिए, सुलभ होना चाहिए, ये नहीं कि बच्चे आपसे अपनी बात कहने में डर रहे हों, तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। इनकरेजिंग होना चाहिए, अगर कोई बच्चा थोड़ा पढ़ने में कमज़ोर भी है तो ऐसा नहीं है कि उसको बिल्कुल आप डिप्रेस कर दे, आप उसको इंकरेज करिए, मतलब उसके हौसला बढ़ाइए।
जैसे कभी कभी मैं आप लोगों के लिए करता हूँ, सेम ही आप जब भी आप अपने सेक्शन लेके आएँ तो आप लोग ये पक्का ही करिए, इंक्रीज करिए बच्चों को। बच्चों के अंदर कोई कमी नहीं है, बच्चे तो कोरे कागज हैं, जैसे हम लोग उनको तैयार करेंगे वैसे वो तैयार होंगे। उसके बाद है रिस्पॉन्सिबिलिटी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है रिस्पॉन्सिबिलिटी। आप लोग अपनी जिम्मेदारी समझिए। अभी आप एजुकेशन लाइफ में हैं, एज ए क्या नाम है, शिक्षार्थी हैं, तो आपके जो कर्तव्य हैं आप अपने कर्तव्य को समझिए और पढ़ाई पे फोकस कीजिए, ठीक है। और इसके साथ साथ जो मेरा जो डेढ़ साल या इक्कीस मैंने ज्वाइन किया था, तो दो साल के आसपास मेरा भी दिसंबर में हो जाएगा। तो जो मैं कोचिंग फील्ड छोड़ के जब टीचिंग फील्ड में आया था, जो मैंने अनुभव किया है, जो टीचरों के इंटरव्यूज़ वगैरह डाले या उनसे जो मेरी मुलाकात हुई और सक्सेस स्टोरीज मैंने उनसे पूछी, और तो मेरा ये पता चला कि मुझे कि आप लोगों को सबसे पहले बात आपके अपने विषय के सोर्स लिमिटेड करने चाहिए। ये नहीं कि कहीं से भी कुछ भी ज्ञान मिल गया आप उसको पकड़ लिए और उसी पर रटना शुरू कर दिए, तो ये बहुत गलत है। सोर्स लिमिटेड रखिए, बुक्स लिमिटेड रखिए। ये नहीं कि आप यूट्यूब से मिल गया वो तब उठा लीजिए, टेलीग्राम से मिल गया तब उठा लीजिए। किताबें कभी भी ऑनलाइन का रिप्लेस नहीं हो सकती। जितने भी सक्सेस लोग हैं, इवन टॉप जितने भी सक्सेस होंगे, सबके दोस्त किताबें मिलेंगी, कोई मोबाइल या कोई यूट्यूब नहीं मिलेगा। हमेशा प्रेफर करिए अपने बुक्स पे, ठीक। किताबों से दोस्ती करिए इस लाइफ में, तो किताब से दोस्ती कीजिए। सोर्स को लिमिट रखिए, जो आपके टॉपिक के सब्जेक्ट के सोर्सेज हैं उनको लिमिट रखिए और एक रेगुलरिटी बना के रखिए। नंबर दो है रेगुलरिटी। ये नहीं कि आज आप दस घंटा पढ़ लिए और कल आप नहीं पढ़ पाए, बल्कि अपना जो टास्क है आप वीकली सेट कर लीजिए कि मेरे को वीक में इतने घंटे पढ़ने हैं। सपोज हम लोग पारिवारिक लाइफ में हैं, अगर एक दिन नहीं पढ़ पा रहे हैं तो जब आप वीकली टाइम सेट करेंगे तो कवर हो जाएगा, ठीक है। और सबसे खतरनाक चीज जो मैंने अनुभव किया है आपका मल्टीमीडिया, फेसबुक थोड़ी देर दूर रहिए इनसे, व्हाट्सएप बहुत ज़रूरी है तब यूज़ कीजिए, इंस्टाग्राम और रील्स, ये चार चीज़ आपको आपको बर्बादी की तरफ ले जा रहे हैं, इनसे दूर रहिए। खासकर शॉर्ट वीडियोस से ये आपके डोपामाइन काफ़ी रिलीज करते हैं और जिसके बाद में काफ़ी बड़ा दुष्परिणाम होता है और आपका पढ़ने में मन नहीं लगता है। शॉर्ट वीडियोस बिल्कुल छोड़ दीजिए। और मोबाइल दो धारी तलवार है, उसको कैसे यूज़ करना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, तो अगर इस क्षेत्र में है तो आप इन सब चीज़ों का यूज़ करके आप सक्सेस लीजिए और बुक से दोस्ती करिए, किताबों से दोस्ती करिए और सफलता मिलेगी आपको। तो टीचर्स डे पे आज ये मेरा ये कुछ पॉइंट्स थे आपके लिए। और लास्ट में मैं बस यही कहना चाहता हूँ कि गुरु बिनि भवनिधि तरहि न कोई, जो विरिच शंकर सम हुई। इस महासागर से अगर आपको पार होना है तो गुरु बनाना ही पड़ेगा। और जिस अगर आपने गुरु सेलेक्ट कर लिया है बस उसके साथ लगे रहिए, गुरु कभी भी आपका हित नहीं करेगा। तो एज ए बड़े भाई होने के नाते जो मैंने अनुभव किया है इन दो लाइफों में, एज ए टीचिंग फील्ड में, कोचिंग फील्ड अलग है, वो बिल्कुल डिफरेंस है। तो जो मैंने अनुभव किया है वो मैंने आपको बताया है और उम्मीद करता हूँ कि एज ए बड़ा भाई होने के नाते आप लोग सभी लोग मेरी बातें मानेंगे और उस पर अमल करेंगे। और आप लोगों को अगर अच्छा लगेगा, लग रहा होगा तो फेसबुक पे भी आप लोग मेरे को फॉलो कर सकते हैं। जो फेसबुक को फॉलो करेंगे, ये चीज़ मान करिएगा कि मैं वहाँ पे कोई चीज़ आप लोगों के धर्म से रिलेटेड कुछ नहीं बताऊंगा और ना ही मैं आप लोगों को किसी जात संप्रदाय से रिलेटेड कुछ पोस्ट करता हूँ। मैं एज ए स्पोर्ट्समैन आपके वहाँ की स्पोर्ट्स चीज़ें मिल जाएंगी और जो धर्म में जो अच्छी चीज़ें हैं वो चीज़ मैं डालने की कोशिश करूँगा। तो इसके साथ ही जय हिंद, जय भारत। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और मुस्कुराते रहिए। Thank.